कि अज़िए कर रहे थे किंग्डम एनिमेलिया को और हमने उसके इंदर स्टड़ी किया था ग्रेड रेडियाटा आज हम स्टड़ी करेंगे ग्रेड बाइलेट्रिया को जो के यू मेटर्जवा के अंदर एक डिवीजन है और बाइलेट्रिया के अंदर हम ऐसे और्गैनिजम को रखते हैं जिनके अंदर बाइलेट्रल सिमिट्री होती है और यह सारे के सारे एनिमल्स जो हैं ट्रिपलो ब्लास्टिक होते हैं बाइलेट्रल सिमिट्री का मतलब है क एक right side होती है और उसके अंदर organs जो हैं वो इंदी फार्म आफ पेर्ज अरेंज होते हैं grade bilateria के अंदर जो सबसे पहला phylum आता है वो है phylum platyhelminthes और platyhelminthes के अंदर triplobastic acylomate flatworms आते हैं तो आज हम detail में phylum platyhelminthes को study करेंगे platyhelminthes जो है ये word platyhelminth जो word है ये दो लफजों से derive हुआ है platy का मतलब होता है flat और helminth कहते हैं worm को तो phylum platyhelminthes के members आम तो पे flat worm कहलाते हैं flat worm हम इनको क्यों कहते हैं क्योंकि इनकी body flat होती है जिस तरह एक पते की surface होती है leaf की surface होती है तो इसी तरह ये भी एक leaf की तरह होते हैं body इनकी soft होती है कोई भी hard part इनके अंदर मौजूद नहीं है यानि के कोई skeleton वगेरा proper मौजूद नहीं होता इसके अलावा इनकी body जो है वो dorsal ventrally compressed होती है यानि के body जो है वो चप्टी होती है एक इनकी ये dorsal surface होती है कमर वाली side है और एक इनकी ventral surface होती है belly वाली पेट वाली side है और body इन दोनों side से ऐसे लगता है जैसे किसी चीज के दर्मयान रखके press कर दी गई है compressed है यह सारे animals जो है ट्रिपलो plastic है यानि body जो है वो three germ layers पर मुश्तमिल होती है और यह three germ layers जो है वो है ectoderm इसके अलावा endoderm और mesoderm तीन germ layers पर मुश्तमिल body है यह सारे organisms जो है अप्लेटी हलमन्थीज के members यह a silomate होते हैं यानि के यहां पे अगर आप देखें अगर आप किसी फ्लैट वर्म का cross section लें तो उसमें आप देखेंगे के body सबसे बाहर जो है वो एक ectoderm से covered है और सबसे दर्मियान में आपको endoderm नजर आएगी जो इस organism का digestive track बना रही होगी गट वगरा बना रही होगी और इन दोनों के दर्मियान में जो सारा area है वो cover किया हुआ होगा group of cells ने जिसको हम कहते हैं parent काइमा और यह mesodermally derived cells है दर्मिया गट के अलावा आपको कहीं और भी खाली जगा नजर नहीं आएगी कोई cavity मौजूद नहीं है इस वज़ा से यह organism जो है a silomates या without silom organisms कहलाते हैं इसके अलावा अगर हम इनके cleavage pattern को study करें तो यह सारे animals जो है proto storms है protostome का मतलब है कि blastula stage में इनके अंदर जो first opening बनती है यानि कि blastopore बनता है तो blastopore जो है ultimately इनके अंदर mouth बनाता है इस वज़ा से हम इनको protostomes कहते हैं और यह सारे animals जो है bilaterally symmetrical है bilaterally symmetrical की बात हमने की के body जो है वो उसके अंदर दो equal halves है एक left side है और एक right side है और on bilaterally symmetry की हम definition यूं करते हैं कि only one plane passing through central oral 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 axis divides the organism into two equal halves इसका मतलब यह है कि अगर मैं इस organism को इस angle से दो हिस्सों में काटूं तो एक यह left side होगी और एक इसकी right side होगी और यह दोनों sides जो है mirror image होगी किसी और एंगल से अगर मैं इसको काटने की कोशिश करता हूं तो body equal halves में divide नहीं होती इसके लावा इनकी body जो है उसके अंदर आम तोर पे segmented body नहीं होती जो इसके बाद कुछ groups आएंगे वहाँ पे हम देखेंगे कि body जो है वो usually segmented होती है lifestyle इनका कैसा है तो यह अक्सर जो platy helementies है वो सारे के सारे ही parasites हैं मिसाल के तोर पे टीनिया, solium या tape worm जो है वो humans की intestine के अंदर रहता है faciola, hepatica या liver flu जो है यह हमारी bile duct के अंदर रहता है, parasite है humans का इसी तरह शिस्टोसोमा जो है यह blood flu क्यालाता है और यह blood vessels के अंदर रहता है यह जो organisms हैं यह सारे के सारे parasite हैं और अपने host के उपर रहते हैं और उस से nutrition obtain करते हैं बनी बनाई food जो है वो चोरी कर लेते हैं आम तोर पे यह अर्गैनिटम्स जो हैं यह दुनिया में tropical regions में ज़्यादा पाए जाते हैं tropical regions वो parts हैं world के जहां पे जो equator के नजदीक होते हैं यानि के अगर आप दुनिया का नक्षा देखें तो उसके अंदर जो यह center के करीब होती है और गर्मी शदीद होती है तो इन मुलकों के अंदर यह ज्यादा होते हैं इसके अलावा कुछ free living species भी जो है पालम प्लैटी हेलमन्थीज का हिस्सा है मिसाल के तोर पे डुबीसिया या प्लेनेरिया जो है यह एक fresh water के अंदर रहने वाला platform है size जो है वो प्लेनेरिय को देखें तो इसका size several meters हो सकता है यह जो आपको यहाँ पे बार नजर आ रही है यह बार तकरीबन one foot के बराबर है और उसके मकाबले में आप यह देखें तो कम से कम यह जो एक single tape worm है यह 10-15 foot के बराबर है तो several meters सक tapeworms की लंबाई हो सकती है organ systems जो है वो relatively इनके अंदर simple है for example digestive system जो है वो sack like digestive system होता है जिस तरह हमने radiator के अंदर देखा था नाइडेरियन के अंदर देखा था कि वहाँ पे body जो है वो एक simple sack थी मिसाल के तोर पे hydra जो है उसके अंदर एक simple cavity थी एक single opening थी mouth और यहीं से food enter होता है और यहीं से बार जाता है तो यहाँ पे भी case वही है सिर्फ क्या है कि वो जो sack था वो further छोटी छोटी ब्रांचिस के अंदर जो है जिस तरह यह दो ब्रांचिस है तो इसी तरह बहुत सारी छोटी छोटी ब्रांचिस के अंदर divide हो गया है यह इसका mouth है और यह sack यहां से शुरू होता है और यह एक ब् है इसी तरह दो ब्रांच एक बड़ी ब्रांच जो है यह है और यह तीनों ब्रांचिस जो है वो further छोटी छोटी ब्रांचिस के अंदर divided हैं तो ब्रांच सैक लाइक डाजेस्टिस सिस्टम है सिंगल ओपनिंग है सिर्फ माउथ है इनस इनके अंदर मौजूद नहीं होता ड डायरेक्टली अपने होस्ट से फूड अप्टेन कर लेते हैं बना बनाया ग्लूकोज और दूसरे इंपॉर्टन न्यूट्रियंट्स एब्जॉब कर लेते हैं तो फूड को डाजेस्ट करने की इनको जरूरत नहीं होती कई और्गैनिजम्स इन में ऐसे हैं जिनके अंदर डायरेक्ट्स सिस्टम सِरे से हैं से नहीं एक्स्वीट्री सिस्टम हो Demo प्तर इनके अंदर मौजूद है नाइडेरियंग्स की निजबत और एक्स्वीट्री सिस्टम है वो बाडी के अंदर काफी सारी नालिया होती हैं नाल RAM बरॉन्चेश की इनमे से हर एक बरांच की टिप के उपर जो है एक चोघी सी स्वेलिंग होती है और इस स्वेलिंग को अगर आप गोर से देखें तो यह एक फ्लेम सेल बना हुआपको नदर आएगा flame cell हम इसको इसलिए कहते हैं कि इसके अंदर एक cilia का गुच्छा होता है चोटा सा और इसमें क्या होता है कि यह जो cell है यह अपने surrounding से जितना भी fluid भरा हुआ बाडी के अंदर तो उस fluid में से nitrogenous compounds जो waste compound होते हैं वो collect करता है और यह सीलिया जो constantly beat कर रहे होते हैं तो यहां से fluid जब flow करता रहता है तो उसमें से nitrogenous waste यह cell absorb कर लेता है इनको absorb करके इन नालियों में भेज़ देता है और ultimately यह body से बाहर फैंक दिये जाते हैं इसके अलावा इनके जो nervous system है वो भी relatively थोड़ा सा advanced है advanced इस लिहाज से है कि इन organisms के अंदर बाकाइदा तोर पर एक head मौझूद है phylum nideria के अंदर हमने देखा था कि महां पे कोई proper head नहीं था यहां पे proper head है और head के अंदर जो neurons का group मौझूद होता है जिसको हम ganglion कहते हैं अब इस ganglion से फिर further दो nerve cords निकलती है दो nerves निकलती है और यह nerves फिर आगे body में further छोटी छोटी branches में divide हुई होती है इसके अंदर ज्यादा तर जो chemicals को detect करने के organs हैं इसी तरह light को detect करने के जो organs हैं वो यह anterior end पे यानि के head पे मौझूद होते हैं दो इसके अंदर eye spot आम तोर पे planeria के अंदर मौझूद होते हैं और इसके अलावा यहां पर इसको जह हैं वो chemicals को detect करने के लिए smell या taste करने के लिए organs मौझूद है respiratory system बाकी जो systems है respiratory system या circulatory system वो इनके अंदर मौझूद नहीं होता उसकी वज़ा यह है कि इनकी body जो है वो बहुत ही small है और यह small body का फायदा यह होता है कि यह just a few cell layers थिक होती है बारीग सी body होती है और gases जो है वो directly इनकी skin से diffuse हो सकती है तो कोई specialized respiratory system या circulatory system की जुरूद इनको नहीं पड़ती लोको मोशन जो है वो आम तोर पे जो parasitic species है वो तो मूझ भी नहीं करती है जिस organism को infect कर लेती है फिर उसी के अंदर सारी जिंदगी गुदारती है तो इनको एक जगा से दूसरी जगा जाने की ज़रूद नहीं हो पड़ती इसके मुकाबले में जो free living species है मसल दूसरे चोटे मोटे अपनी खुराक वगहरा ढूंड सकता है चोटे मोटे जानवरों को खा सकता है री प्रोड़क्शन जो है वो एक स्पेशल तरीके से होती है जिसको फिशन कहते हैं फिशन के दुरान क्या होता है कि यह organism दर्मयान में से transversely दो हिस्सों में divide हो जाता है एक इसकी right side बन जाती है एक left side है तो यह दो हिस्सों में यहां से दर्मयान से divide हो जाएगा और उसके नतीज में क्या होगा कि यह जो right side वाला portion है यह अपनी left side वाला जो portion है यह अपनी right side जो है यह नए सीरे से दुबारा बना लेगा और यह दोनों अपने बागी उसके मकाबले में sexual reproduction जो है वो उसी तरह से sperm और egg के मिलने से बनती है अक्सर species जो हैं वो हर्मा फ्रोडाइट होती हैं यानि के एक ही individual के अंदर male organs भी होते हैं और female organs भी होते हैं मसलने यहां पर आप देख सकते हैं कि इसके अंदर ovaries भी हैं और testis भी हैं और ovaries जो है एक्स प्रोड्यूस करती हैं टेस्टी स्पर्म प्रोड्यूस करते हैं इनके मिलने से जो है जाईगोट बनता है और जाईगोट फिर larva बनाता है और larva से फिर आगे complete adult बनता है फूड जो है जो parasitic species हैं वो directly अपने host से ही food obtain कर लेती हैं इसके मकाबले में जो free living species हैं वो आम तोर पे small sized animals को खाके protista वगरा को खाके या plant matter को खाके या decaying organic matter को खाके जिन्दा रहती हैं commonly जो flatworms जो बहुँ जादा मशहूर हैं उनके अंदर सबसे पहले drugisia है जिसको हम planeria भी कहते हैं planeria जो है ये एक free living flatworm है और इसकी body के उपर छोटे छोटे से cilia होते हैं और ये fresh water के अंदर रहता है उसके मकाबले में faciola hepatica है faciola hepatica को हम liver fluke भी कहते हैं liver fluke आपको ये यहाँ पर नजर आ रहा है liver fluke जो है ये humans के अंदर endo parasite है endo parasite का मतलब होता है ऐसे parasites जो inside the body रहते हैं बाड़ी के उपर नहीं रहते हैं बरके अंदर रहते हैं और ये digestive track through enter होता है और फिर वहां से bile duct के अंदर जाकर वहां पर बैड़ जाता है और फिर सारी life वहां तक गजारता है इसके head के उपर जो है यहां पर suckers मौजूद होते हैं suckers ऐसे organ हैं जिनके जरीये से ये tissue के अंदर जो है attach हो जाता है permanently और फिर वहां से remove नहीं होता फैसियोला, hepatica या liver fluke जो है अपना life cycle दो hosts के अंदर complete करता है इसका main host जो है वो sheep या man है इसके मकाबले में intermediate host जो है वो snail है जब infected individual infected sheep या man के faeces पानी जारा के अंदर शामिल होड़ाते हैं तो वहां पे जो snails रह रहे होते हैं उनको ये infect करता है और फिर वहां से निकल के ultimately जो है water से फिर ये sheep की body में या man की body के अंदर दुबारा से दा अलावा एक और बड़ा commonly found flat worm जो है वो tape worm है tape worm को हम scientific name लेते हैं tinia solium tinia solium भी एक endo parasite है humans के अंदर और इसके अलावा ये cattle में और pig के अंदर mainly infection cause करता है इसका intermediate host जो है वो pig या cattle है या life cycle का आदा इसा ये man के अंदर complete करता है और बाकी आदा इसा जो है वो pig में या cattle के अंदर complete करता है इसकी body जो है वो एक लंबे से ribbon की तुरह होती है और ये ribbon जो है ये छोटे-छोटे segment से मिलके बना ओता है जैसे आप यहां पर देख सकते हैं कि ये छोटे-छोटे से टुकड़ों से मिलके बना हुआ और ये जो चोटे-छोटे से टुकड़े हैं इनको हम proglotted कहते ह है हर एक प्रोलाटिट के अंदर शेक्स औरगंस का एक पेर मौजूद होता है और यह सबसे नीचे के मौजूद प्रोलाट प्रोलाटिट है यह वक्तन फ्रवक्तन जो है यह तूटते रहते हैं अब यह जो टेफर्म है यह human intestine के अंदर रहता है अब होता क्या है कि इसके यह जो proglotis है इनके अंदर sex organs मौझूद है और इन sex organs के अंदर egg और sperm produce होते हैं और egg और sperm जो है वो विदिन अद बॉड़ी आफ़ दी मदर रहते हैं और fertilization होती है fertilization के बाद zygote बन ता है और zygote के बाद फिर embryo बनता है अब embryo जो है वो अभी proglotid के अंदर यह उता है तो काफी सारह हजारों की यह dダ में embryo जो है वह आख़ी proglotid के अंदर जमा कर दिये जाते हैं और फिर यह प्रोग्लॉटिट जो है वो यहां से बॉड़ी से टूट जाता है और फिसिस के थ्रू जो है वो बॉड़ी से बाहर निकल जाता है वहां पर जाके यह मटी वगारा के अंदर मिल जाएगा और फिर जो है इस यह मटी के अंदर मिल जाएगा तो लारवा जो है अल्टिमेडली वो ग्रास वगारा के उपर कंटैमिनेशन कास करेगा और जब कोई जानवर मसलन कोई बकरी या गाए वगारा जो है वो ये ग्रास को खाएगी तो ये इसके मसल्स के अंदर जाके गट के थूरू उसके मसल्स के अंदर जाके बैठ जाएगा बाद में आप उस जानवर को अगर जिवा कर लेते हैं और उसको खाते हैं और उसके गोश्ट को आप ठीक तरह से पकाते नहीं हैं और जहां कच्छा गोश्ट खाने के कोशिश करते हैं जो प्रॉपरली कुप डुना हो तो क्या होगा कि यह इसके जो लारवी हैं यह ज़्यदा कांटे मौजूद होते हैं जिसके जरीए से यह आपकी इंटस्टाइन के अंदर चिपक जाता है और वहां फे पिर कंप्लीटी ग्रो करता है और ग्रो करके यह सेवरल मीटर्स साइज में पहुंच जाता है और उसके बाद दुबारा से इसका लास्ट जो है वो नए सीरे से लाइफ साइकल शुरू करता है इसके अंदर एक्ज होते हैं और यह फीसिस के तुरू पास ओन होता है और इस तरह इसका लाइफ साइकल चलता रहता है अब यह टेवर्म जो है इसको ट्रीटमेंट करना इसका बहुत मुश्किल है उसकी वज़ा यह है कि अगर इसका बाड़ी यह सारी की सारी बाड़ी यहां से तूट के फीसिस के तुरू रिमूव भी हो जाए तो और सिरफ इसका हैड लगा रह जाए तो यह रीजनरेट करके कम्पलीट रिबन दुबारा से बना सकता है तो इसकी वज़ा से इनकी ट्रीटमेंट मुश्किल होती है फिर इसके उपर सकर्ज होते हैं जिसकी वज़ा से यह इंटेस्टाइन से इतनी असानी से निकलता नहीं है और वहां पर परमनली अटेज रहता है इसकी ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर्स जहां हो मैडिसन देते हैं इसके लावा एक और टेक्नीक जो इसकी हो जाता है अब यह जो टेप वर्म्स हैं यह बेसीकली बने ही पैरासिटिक लाइफ साइज लाइफ स्टाइल के लिए हैं इनकी लाइफ का हर एस्पेक्ट जो है वो पैरासिटिजम के लिए एडाप्टिड है बड़ी अच्छी तरह से स्पेशलाइज है मिसाल के तोर पे इनकी बाड़ी के ओपर एपिडर्मिस नहीं होती बलके उसके मुकाबले में एक बहुत ही रिजिस्टेंट क्यूटिकल मौजूद है अब यह क्या करती है कि जब इनके लार्वी को या किसी और इसके एक्ज गएरा को इंजेस्ट किया जाता है तो हमारे स्टमक के अंदर ब होस्ट के डाजेस्टिव एंजाइम से इस और्गैनिजम को प्रोटेक्ट करती है और इसके अलावा एक दफा अगर यह आपके बाड़ी के अंदर पहुंच गए तो वहां पे सकर्ज या हुक्स की मदद से परमनली जुड जाएंगे और फिर इनको रिमूव करना जरूरी चीजें थी वो बाड़ी से रिमूव कर दी हैं मिसाल के तोर पे मसल्स और उनको कंट्रोल करने वाले नियूरॉंस जो हैं वो सीरे से इन्होंने खतम कर दी हैं क्योंके इनको जरूरत ही नहीं थी और यह परमनलनली स्पेशलाइज हो गए हैं पैरसिटिजम के लेकिन क्या है कि एक इंडिविजूल से दूसरे इंडिविजूल तक क्योंके पहुंचना है तो उसके लिए यह क्या करते हैं कि इनकी रिप्रोड़क्शन जो है वो इंतहाई कॉंप्लेक्स है आम तोर पे लाखों की तादाद में एग्स जो हैं वो प्रोड्यूस किये जा यह अपनी लाइफ गुझारते हैं कि है जिसकी वज़ास उसक्सेस के चांसेज तो अगर गूंके फोस्त ऑवेखल नहीं है तो कोई दूसरा होस्त ऐसा होगा जिसके अंदर ये लाइफ गुझाराट लेंगे तो इस तरह से लाइफ के गुझारने की चांसेज्ब और fantastic तैं